नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप सब उम्मेद करता हूँ आप सब कुसलमंगल होंगे आज हम उस चीज़ के बारे में चर्चा करेंगे जो सद्वियों से हमारे भोजन काई का अभी नंग रहा है और वो है गाएं का देशी घी आयुरेविद में इसे सर्वत्तम बताया गया है देशी की घी घाने के बहुत ज़्यादा चमतकारी फाइदे हैं वो मैं आपको इस वीडियो के मादम से आज बताऊंगा गाएं का घी खाने से हमारे मस्तिस्क का विकास होता है सोचन सकती बढ़ जाती है और स्ट्रेस कम हो जाता जिससे हम अच्छी नींद भी ले पाते हैं गाएं के घी खाने से हमारा पाचन तंत्र मजबूत होता है और जिसकी पाचन किरिया अच्छी होती है उसका जीवन भी खुशाल होता है आजकल एसीडिटी की प्रोब्लम बहुत ज़्यादा हो रही है और अगर किसी का वेट ज़्यादा है वेट भी कम करने में मदद करता है ही तक कम होता है क्योंकि इसमें फैट की मातरा भुश कम होती है और में चीज ये है बिए हम गाएं का घी खाते किस प्रकार हैं अगर हम गायैं की घी में फ्रोठे बनाके खाएंगे या फिर पूर्या तलके कऊएंगे तो उसका कोई भी बैजिट नहीं है अगर गाएं का घी खाना है तो आप उसे कच्चा खाएं कोई भी सब्जी आप खाने में ले रहे हैं तो उसमें एक चमच एड़ कर लिया दिन में दो तिन चमच आप अगर गाएं का घी खाएंगे तो आपको बहुत सारे फाइदे मिलने वाले हैं घाएं की घी को खाने का सर्वत्नम तरिका ये है कि आप उसे दूद में डाल कर भी ले सकते हैं अगर आप दूद में एड़ करके उसे लेते हैं तो बहुत ही ज़्यादा फाइदा मिलेगा आपको और हमारे समाज में ये मित है कि घी खाने से कॉलिस्ट्रोल लेवल बढ़ता है डोक्टर्स मना कर देते हैं पर गाएं के घी के लिए कभी मना नहीं करते हैं अगर हार्ट पेशेंट भी उसको लेते हैं तो उन्हें भी बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा इसे कॉलिस्ट् गीखाने का एक सबसे बड़ा फाइदा ये भी है जैसा कि आप सब लोग जानते हैं हमारा इन्वारिमेंट कितना परदूसित है बहुत जदा परदूसन हो गया है हमारे वातावन में जिससे कफ नजला जैसी बिमारी है आम बात है तो अगर आप दो बूंद रोजाना नाक मे गाएं के घी की डालते हैं तो नजला कफ इस बिमारियों से चुटकारा मिल जाता है और साथ ही साथ हमारे मस्तिस्क भी बहुत तरोताजर रहेगा तो साथियों गाएं के घी के चमतकारी फाइदों के बारे में तो आपने जान लिया पर ये एक एहम बात है कि आप कौन सा घी यूज़ करते हैं आपको सिरफ बिलोना विदी से जो तयार होता है एटू गाएं का घी ही लेना है और आप अगर इसे लेना चाहते हैं तो मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे दूंगा जो हमारी वेबसाइट है पसुत्म फार्म के नाम से आप वहां से भी बाई कर सकते हैं ये बिल्कुल ओर्गैनिक तरीके से बिलोना विदी से इसको हम तयार करते हैं और हम डिलिवरी एविलेबल है तो ये थे दोस्तों गाएं की घी के कुछ समत कारिफाय दे अगर आप इन वीमारियों से चुटकारा पाना चाहते हैं तो अपनी डाइट म एटू गाएं का घी एड़ कर लें आज की वीडियो में फिलाल इतना ही और जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करना ना भूले धन्यवाद